हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Raj comics में बांकेलाल सीरीज की कॉमिक बांकेलाल और KHUJAALRAAJ का दूसरा और अंतिम भाग। यही सोचकर हमने एक योजना बनाई है सेनापति। कैसी योजना महाराज? आज रात्रि बल्कि अभी हम स्वयं सैनिकों के छद्म रूप में बांकेलाल के पास जाएंगे, उसे अपना परिचय एक खतरनाक अपराधी के रूप में देकर उसे इस कैद से स्वतंत्र कराएंगे। और राजा उलझन सिंह सेनापति को अपनी योजना समझाते चले गए और हल्की सी उस आहट को सुनते ही चौंक पड़ा बांकेलाल। ओह सैनिक, इस समय जबकि मैं यहां से फरार होने और उलझन सिंह के लिए उलझनों का जाल बुनने में लगाऊं, यह यहां क्यों आया है? सैनिक को काल कोठरी का ताला खोलते देख बांकेलाल का मस्तिष्क तेजी के साथ चलने लगा। यही उचित अवसर है फरार होने का। अगर ये अवसर मैं चूक गया तो फिर कल भयानक अपमान से मुझे कोई नहीं बचा सकता। अब इसका क्या करे कि वह सैनिक दरअसल, दरअसल थे राजा उलझन सिंह ही बांकेलाल, और बस इससे अधिक वह कुछ न कह सका। अरे ओ, ऐसा ही, ऐसे ही किसी पल का प्रति, पल की प्रतीक्षा कर रहा था मैं बेटे। सैनिक के मूर्छित होने तक बांकेलाल चमगादड़ की तरह उससे चिपका रहा। ओह, लगता है ये मूर्छित हो गया है। बस बेटे सैनिक, तेरे ये वस्त्र अब मुझे इस कैद से दूर ले जाने में मेरी मदद करेंगे। <laughs> योजना अनुसार महल के बाहर अपनी सेना के साथ प्रतीक्षा कर रहा था सेनापति भयानक सिंह। सावधान, कुछ ही देर में महाराज सैनिक के छद्म रूप में बांकेलाल के साथ बाहर निकलेंगे। हमें सावधानी से उनका पीछा करना है। हम तैयार हैं सेनापति जी। इधर बांकेलाल तेजी के साथ आगे बढ़ रहा था। ओह, ये मुझे सैनिक समझकर जाने दे रहे हैं। सेनापति भयानक सिंह चौंक उठा वह दृश्य देखकर। ओह, लगता है महाराज ने योजना में कुछ तब्दीली कर दी है और अब बांकेलाल सैनिक वेश में अकेला जा रहा है KHUJAALRAAJ के अड्डे पर। हम ऐसे ही बांके का पीछा करते रहेंगे। ठीक उसी समय महल के भीतर काल कोठरी में प्रवेश किया खुजली ने। कोठरी की संख्या तो यही है। खुजली ने आकार को छोटा किया और रोशनदान के रास्ते काल कोठरी में प्रवेश कर गई। वही है KHUJAALRAAJ का साथी। अब जल्दी से इसे KHUJAALRAAJ के पास ले चलती हूँ। खुजली करते करते उनके हाथ पांव फूल गए होंगे। इधर बांकेलाल तेजी से आगे बढ़ा चला जा रहा था। अब मैं दिखाऊंगा राजा उलझन सिंह को अपना शैतानी रूप। पूरे सुलझन नगर को राजा सहित स्वर्ण पुतलों में ना बदलवा दिया तो मेरा नाम भी बांकेलाल नहीं। किंतु उसके लिए सर्वप्रथम मुझे उसी स्थान पर पहुंचकर करोड़पति की खोज करनी होगी ताकि मैं किसी तरह KHUJAALRAAJ तक पहुंच सकूं। तभी ठहरो सैनिक, ठहरो। ओह, ये स्वर तो, उस स्वर को सुनकर चौंक कर पीछे पलटते उछल पड़ा बांकेलाल। विक्रम सिंह, ये, ये अभी तक जीवित है? सहसा विक्रम सिंह की आंखें प्रसन्नता से चमक उठी। ओह, तुम तो मेरे प्यारे बांकेलाल हो, किंतु बांकेलाल तुम इस रूप में? मुंह से निकल ही गया बांकेलाल के।
किंतु आप khujalraaj के अड्डे से बचकर कैसे आ गए? तुम्हें कैसे पता कि मैं विक्रम सिंह से अब खुद को छिपा नहीं सका बांकेलाल? महाराज, अच्छा हुआ आप मुझे यहाँ मिल गए, अन्यथा मैं तो राजा उलझन की पूरी सेना लेकर आपको छुड़वाने khujalraaj के अड्डे की तलाश अड्डे की तलाश कर रहा था। झूठ बोलने में अपने बाप का कभी कुछ नहीं जाता। राजा उलझन सिंह की पूरी सेना, किंतु तुम तो अकेले हो। सेना गुप्त रूप से मेरे पीछे है महाराज। ओह, अगर ऐसी बात है तो फिर तो मैं खुद ले चलता हूं वहां। विक्रम सिंह बांकेलाल को ले चला khujalraaj के अड्डे की ओर। किंतु महाराज, आपने ये तो बताया ही नहीं कि आप khujalraaj की कैसे बच के कैसे आ गए। बांकेलाल, भंगोड़ी ऋषि के शाप के कारण मेरी दोनों टांगें गायब हो चुकी थी, इसलिए khujalraaj ने मुझे स्वर्ण पुतला बनाना गंवारा न समझा। कोड़पति, इसे ले जाकर कैद में डाल दो। हम पहले इसके लिए कृत्रिम टांगों की व्यवस्था कर लें, फिर इसे बदल देंगे स्वर्ण पुतलों में। मेरी अवस्था देखते हुए कोड़पति ने केवल मेरा एक हाथ मजबूती से बांध दिया और कोठरी पर कोई पहरा भी न लगाया। बहुत अनाड़ी है, कैसे भागेगा बिना टांगों के। हा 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 हा। भंगौड़ी ऋषि के शाप के कारण अचानक मेरी दोनों टांगें तो मुझे वापस मिल गईं। ओह, मेरी टांगें मुझे वापस मिल गईं, किंतु इसी के साथ अब मेरा एक बाजू गायब हो गया था। टांग मिली तो बाजू गायब, न जाने कब तक चलेगा ये सिलसिला। अब मेरे लिए उस कैद से फरार होना कोई मुश्किल कार्य नहीं था। इससे पूर्व कि मेरा दूसरा बाजू भी गायब हो जाए, साकल हटाकर निकल भागू मैं इस कैद से। कैद से छूटकर मैं भागा तो सीधा आ टकराया तुमसे। बहुत सही जगह आकर टकराया आप महाराज, और आप मुझे उस स्थान तक पहुंचा दें ताकि उस शैतान khujalraaj की खुजली मिटाई जा सके। विक्रम सिंह बांकेलाल को ले चले khujalraaj के अड्डे की ओर। बांकेलाल, मुझे क्षमा करना, उस वक्त मैं गलत समझा था जब तुम मुझे कोड़पति के आगे पटक कर भाग निकले थे। अब तो आप समझ ही गए ना महाराज कि अगर मैं वैसा ना करता तो हम दोनों का ही बचना असंभव हो जाता। किंतु बचेगा तो तू अब भी नहीं मोटे। अब khujalraaj को जब उसका फरार कैदी बाके के हाथों प्राप्त होगा तो अवश्य प्रसन्न होगा वह मुझसे। सेनापति निरंतर पीछा कर रहा था उनका। अब यह कौन आ मिला बांकेलाल से? मैं महाराज की चालों को समझ नहीं पा रहा हूं, किंतु इस समय मैं केवल इनका पीछा ही कर सकता हूं। उसी समय khujalraaj के अड्डे पर, आओ मटर फली, तुम्हें जो कार्य सौंपा था वो पूरा हुआ कि नहीं? मैं जयदर से ये कृत्रिम टांगों का जोड़ा ले आया हूं, जयदूर से। वाह, तब फिर जल्दी करो, उस मोटे को यहां लाकर आओ। अब हमें उसे अब हम उसे परिवर्तित कर देंगे स्वर्ण पुतले में। जो आज्ञा khujalraaj. तभी खुजली ने khujalraaj के सामने पटक दिया साथी को। khujalraaj, मैंने अपना कार्य पूर्ण कर दिया, ये रहा आपका साथी। आह! खुजली वापस khujalraaj के कंधे पर जा चढ़ी। अरे ये क्या, ये तो महाराज उलझन सिंह है।
घटिया आदमी, बहुत दिनों से हम तुम्हारी तलाश में थे। आज मिले हो तुम khujalraaj. मुझे भी तेरी प्रतीक्षा थी राजा। मेरे साथियों को मरवाया तूने। मेरे कीमती माल पर कब्जा कर लिया तुम्हारे सैनिकों ने। अब मैं तुझे एक स्वर्ण पुतला बनाकर नगर के चौराहे पर तेरी नीलामी करूँगा और कोई न जान पाएगा कि नीलामी उनके राजा की हो रही है। हा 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 हा। तभी khujalraaj, ये कृत्रिम अंग जिसे लगाए जाने थे वह फरार हो चुका है। नहीं, उसकी दो टांगे ही नहीं थी। कैसे फरार हो सकता है वो? कौड़पति, हमें विक्रम सिंह नाम का वह कैदी चाहिए, जीवित अथवा मृत। विक्रम सिंह नाम का कैदी हाजिर है khujalraaj. अरे, इसकी टांगें कहाँ से आ गई और इसका हाथ कहाँ गया? यह सारा कमाल एक ऋषि के शाप का है कोड़पति। बाकेलाल ने छदम रूप उतार फेंका। मुझे नहीं पहचाना कोड़पति। अरे तुम? बाकेलाल? ओह, तो ये मेरे वाले सैनिक के छदम रूप में कैसे निकल भागा है? khujalraaj, मुझे अपना मित्र समझो। बस ये समझो कि अगर विक्रम सिंह को मैं राम है ही ना रोक लेता तो आज तुम्हारा ये अड्डा और तुम सुरक्षित ना रहते। क्या मतलब? यहाँ से फरार होने के बजाय विक्रम सिंह सीधे महाराज के पास जा रहे थे और जो ये सहयोग से इस समय यही मौजूद है। राजा उलझन सिंह यहाँ कैसे आ पहुँचा? khujalraaj, अगर मैं विक्रम सिंह को यह कहकर ना बरगलाता की सेनापति अपनी पूरी सेना के साथ गुप्त रूप से मेरा पीछा कर रहा है तो ये कभी यहाँ मेरे साथ ना आते। क्या कहा बाकेलाल? क्या सेना गुप्त रूप से तुम्हारा पीछा नहीं कर रही थी और तुमने मुझसे झूठ बोला? khujalraaj, राजा उलझन सिंह और विक्रम सिंह मेरे दुश्मन हैं। जब तक मैं इन्हें स्वर्ण पुतलों में परिवर्तित हुआ ना देख लूँगा, मुझे चैन न मिलेगा। राजा उलझन सिंह, तुमने मुझे khujalraaj का साथी समझकर नगर के बच्चे बच्चे से जूते मरवाने का प्रबंध किया था ना? तब तो मैं khujalraaj का साथी नहीं था, किंतु अब मैं अवश्य khujalraaj का साथी बन जाऊँगा। क्यों khujalraaj, मुझे अपना साथी बनाओगे? बनाओगे ना? मैं तुम्हें मानवों की कमी नहीं होने दूँगा तुम्हारे स्वर्ण पुतलों के लिए। बस, बस इतना समझ लो कि जो इंसान राजा की कैद से बिना किसी हंगामे के फरार हो गया, वह तुम्हारे कितना काम का हो सकता है। गद्दार बाकीलाल, मैं तुझे तेरी इस गद्दारी के लिए मृत्यु दंड दूँगा। लेकिन ये क्या, जैसे ही बाकीलाल ने तलवार का वार कर बाकीलाल पर करना चाहा, विक्रम सिंह का दूसरा हाथ भी हो गया गायब। ओह, बाल बाल बच गया, ये तो मेरी गर्दन ही उड़ा देता। khujalraaj, जल्दी करो, इन्हें तुरंत स्वर्ण पुतलों में बदल दो, तभी मेरे मन को सुकून मिलेगा। अवश्य बाकीलाल, तुम हमारे लिए सचमुच काम के आदमी हो। कौड़पति, राजा उलझन सिंह और विक्रम सिंह को स्वर्ण पुतलों में परिवर्तित कर दो। लेकिन तभी khujalraaj, गजब हो गया khujalraaj. क्या हुआ प्रहरी, तुम इतना घबराए हुए क्यों हो? सेनापति के नेतृत्व में सैनिकों ने अड्डे को चारों ओर से घेर लिया है। सैनिक, क्या बकते हो? सैनिक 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 सैनिक। कोड़पति क्रोध से विफर उठा। khujalraaj, मुझे तो ये सारी योजना इसी बाकीलाल की लगती है। म-, मेरी मर गया, ये सैनिक कहां से आ मरी? क्रोधित हो उठा khujalraaj. कोड़पति, राजा उलझन सिंह सहित विक्रम सिंह और बाकीलाल को भी स्वर्ण पुतलों में परिवर्तित कर दो। खुजर खुजर, जो आज्ञा khujalraaj. कोड़पति उन सब, उन सबको ले चला सांचों की ओर। बंद कर दो इन्हें सांचों में। ठीक इसी पल बाहर मारो इन शैतानों को। आक्रमण करता हुआ सैनिकों की आवाजें सैनिकों की आवाज़ें सुनकर सभी khujalraaj के पास जा पहुँचे थे। सेनापति भया सिंह भी आ पहुँचा भीतर। पकड़ लो इन शैतानों को, अथवा खत्म कर डालो। मुकाबला करो इनका। ओह, अब पहले इनसे ही निपटना होगा। एक के बाद एक असफलता क्रोध से विक्षिप्त हुआ जा रहा था khujalraaj. खुजाओ खुजाओ, खुजली, आज भीषण खुजली हो रही है मुझे। खुजर खुजर, दोनों हाथों से खुजा रही हूँ khujalraaj. खुजाओ, भयानक होती जा रही है ये खुजली। उफ, ऐसी भयानक खुजा khujalraaj को पहले कभी नहीं हुई। खुजर खुजर। अफसर देखकर विक्रम सिंह और राजा उलझन सिंह भी टूट पड़े दुश्मनों पर। खचाक, अब तुम नहीं बचोगे शैतानों। इसी बीच विक्रम सिंह के हाथ तो वापस आ गए थे, किंतु अब कान उसके चेहरे का साथ छोड़ छोड़ गए थे। विक्रम सिंह भिड़ गया, भिड़ गए कोड़पति से। बेटे कोड़पति, आज तुझे तेरे इस रोग से सदा के लिए मुक्ति मिल जाएगी। बेचारा बांकेलाल, सोचा था क्या क्या हो गया। यह सारी योजना असफल हुई है सेनापति भयानक सिंह के कारण। उसे अपने हाथों से खत्म करूँगा। सेनापति भयानक सिंह तेजी से बढ़ा khujalraaj की ओर। khujalraaj, तेरी खुजली का अंत मैं करूँगा। खुजाओ और ज़ोर से खुजाओ। और अचानक कच कच, आ, खुजाओ। मेरे नाखून टूट गए khujalraaj, आप क्रोध कम कीजिए, अन्यथा खुजली बढ़ती ही जाएगी। इसी पल बांकेलाल की गदा सरसराई। निशाना है सेनापति। इधर अवसर देखकर कोड़पति ने विक्रम सिंह पर फेंक मारा भाला। अब तू जान से जाएगा विक्रम सिंह। ओह, भाला लपका सीधा सेनापति की ओर। ओह बचो। इसी पल सरसराती निकल गई बांके की गदा भी। टकराई khujalraaj के घुटने से। आ, khujalraaj, थाड़। khujalraaj पर दिव्य शक्ति का प्रहार किसने किया? बांकेलाल, मैं तुझे ज़िंदा ना छोड़ूँगी। किंतु इससे पूर्व की खुजली बांकेलाल का कोई अहित कर पाती। सनसनाई राजा उलझन सिंह की तलवार। खच, आ। इधर विक्रम सिंह ने भी किया भरपूर वार। खचाक, आ। अब मर कमबख्त। लुढ़क चुका था khujalraaj भी सिंहासन पर। आ, अपने विशाल कद के कारण सिंहासन से ना उठ पाने की व्यवस्था के कारण ही मैंने प्राप्त किया था वह दिव्यास्त्र जिसमें बसी थी मेरी जान। आ, अब मेरी खुजली का अंत सदा के लिए हो जाएगा। इसी के साथ khujalraaj की गर्दन एक ओर को लुढ़क गई। खुजाल राजा और उसके सभी साथी मारे गए। महाराज उलझन सिंह जिंदाबाद। बांकेलाल, हमें क्षमा करो, हमने तुम्हें गलत समझा, पर तुम तो सचमुच ही सेनापति और सैनिकों को लेकर आ रहे थे। बांकेलाल, तुम्हारे धोखे में मुझे यहाँ लाने वाली खुजली थी। अगर तुम मुझे मूर्छित करके वही न डाल देते तो शायद वह तुम्हें ही ले जा, ले आती यहाँ और हम साथ, हम हाथ ही मलते रह जाते। महाराज, भगवान शंकर की कृपा से मुझे खुजली के आगमन की सूचना पहले ही मिल चुकी थी और अभी मैं उस कैद से स्वतंत्र होने की तरकीब सोच ही रहा था कि आप वहां पहुंचे और मैं आपको मूर्छित करके वहां से निकल भागा। आपको आपको सैनिक के रूप में पहचानने के लिए के बाद ही बाद में समझ गए कि आप मुझे इस कैद से स्वतंत्र कराने पूरी तैयारी के साथ आए ताकि मैं आपको KHUJAALRAAJ तक पहुंचा सकूं। मैं जानता था कि गुप्त रूप से मेरा पीछा किया जाएगा। सारी कहानी स्पष्ट होने के बाद बांकेलाल, मेरे प्यारे बांकेलाल, मेरे साथ हमेशा ऐसा क्यों होता है? अब ये मुच्छड़ फिर से फिर लेगा अपने बदबूदार होठों से मेरी पप्पी। लेकिन जैसे ही विक्रम सिंह ने बाकी की पप्पी लेने के लिए होंठ बाकी के गाल की ओर बढ़ाई की, अरे मेरे होंठ गायब हो गए। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बांकेलाल सीरीज की अगली कॉमिक्स बांकेलाल और चोर खोपड़ी में। तब तक के लिए धन्यवाद।